परिंदों को मंजिल मिलेगी यकीनन, ये फैले हुए उनके पर बोलते हैं। अक्सर वो लोग खामोश रहते हैं, ज़माने में जिनके हुनर बोलते हैं। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 11 सितंबर और देखेंगे आज के सारे करंट अफेयर्स, साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो पूरा वीडियो आप बहुत ध्यान से देखिएगा दोस्तों। लास्ट में एक क्वेश्चन पूछोगे, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। इस वीडियो की PDF file Telegram channel join करके आप प्राप्त कर सकते हो, वहाँ पे एक साथ आपको सारी पीडीएफ फाइल मंथली और साप्ताहिक मिल जाएंगी, तो ज्वाइन कर लें। साथ ही मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो आप Unacademy का लर्निंग प्ले स्टोर से डाउनलोड करके उसमें Online Study Point सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया हूँ दोस्तों, दूसरे लिंक पर भी डायरेक्ट क्लिक करके फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे मेरे द्वारा बनाए गए करंट अफेयर्स की वीडियोस आप बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं, तो फॉलो जरूर कर लें। और दोस्तों यदि आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें, साथ में जो बगल में घंटी है उसको ऑन कर लें, ताकि आपको डेली मॉर्निंग में इसी तरह पाँच बजे करंट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहे, ठीक है। और यदि वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक करके उत्साह जरूर बढ़ाया करें। साथ ही इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर कर दीजिए, सपोर्ट करने के लिए, अपने दोस्तों की मदद करने के लिए, सभी व्हाट्सएप फेसबुक स्टडी ग्रुप में। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, और यदि आप दोस्तों रेलवे ग्रुप डी एग्जाम की तैयारी करें तो आपके लिए बता दूं, एल बुक पब्लिशर द्वारा एक इंपॉर्टेंट बुक जो है तो तैयार की गई पीडीएफ फाइल है ऑनलाइन। आपको लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप परचेस करते हैं। मात्र तीस रुपए की बुक है, कंप्लीट स्टडी मटेरियल है, क्योंकि एग्जाम के लिए टाइम कम है तो आपको रिवीजन करने के लिए काफ़ी अच्छा मटेरियल है। तो देख लें, लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन, इतिहास के सबसे बड़े सैन्य अभ्यास का आयोजन कौन सा देश करेगा? तो दोस्तों इतिहास के सबसे बड़े सैन्य अभ्यास का आयोजन करेगा रूस। आपको बता दें कि रूस और चीन जो दोस्तों तीन लाख सैनिकों के बीच रूस द्वारा अब तक के इतिहास का सबसे बड़ा सैन्य अभ्यास आयोजन किया जाएगा। इसका नाम क्या है? वोस्टोक 2018, ठीक है। आपको बता दें कि यह सैन्य अभ्यास ग्यारह सितंबर दो हज़ार अठारह को पूर्वी साइबेरिया में शुरू होगा। कहाँ पे? पूर्वी साइबेरिया में। आपको बता दें कि रूसी सेना इस्कंदर मिसाइल का प्रदर्शन करेगी और जो परमाणु हथियार टी एट्टीन और टी नाइन्टी जो है तो ले जा सकती है, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें आपको कि ये सैन्य अभ्यास होता क्या है, तो आपको सैन्य अभ्यास के बारे में पता होना चाहिए कि क्या होता है। आपको बता दें कि जब सेना की दो या दो से अधिक टुकड़ी या फिर दो या दो से अधिक देशों की सेना एकजुट होकर सैन्य परीक्षण करती है तो उसे सैन्य अभ्यास कहा जाता है। और इस तरह के संयुक्त सैन्य अभ्यास विशेषतः सैन्य रणनीतियों, प्रशिक्षण एवं सैन्य संसाधनों की भागीदारी के लिए किया जाता है। आपको बता दें कि इस तरह की युद्ध अभ्यास एक दूसरे के संस्थागत ढांचे और युद्ध प्रक्रियाओं को समझने के उद्देश्य से संयुक्त अभियान के दौरान कई परिस्थितियों में अभ्यास किया जाता है, जिसके परिणामस्वरूप उच्च स्तर की साझेदारी बन सके, ठीक है। तो इतिहास के सबसे बड़े सैन्य अभ्यास का आयोजन कौन सा देश करेगा? ये करेगा रूस। अब यहाँ पे रूस की बात हो रही है तो रूस से रिलेटेड आपको सारे फैक्ट पता होने चाहिए जो गवर्नमेंट एग्जाम में अक्सर पूछ ले जाते हैं, SSC बैंकिंग एग्जाम में, तो बहुत ध्यान से सुनिएगा कि क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए पहला फैक्ट पूछा जाता है, कृत्रिम उपग्रह को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने वाला देश कौन सा था? यानी आर्टिफिशियल उपग्रह को अंतरिक्ष में प्रक्षेपित करने वाला देश कौन सा था? तो प्रथम देश था दोस्तों वो था रूस। इसके अलावा अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला कहाँ की थी? वो थी वेलेंटीना तेरेस्कोवा, जो कि रूस की थी, ठीक है। अंतरिक्ष में जाने वाली प्रथम महिला कौन थी? वेलेंटीना टेरेस्कोवा, जो कि कहाँ से थी? रूस से ही थी। तो ये भी फैक्ट आपको याद रखना है। उसके अलावा आप सबको पता है कि रूस जो है तो क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा देश है। एरिया वाइज बात करें तो वर्ल्ड का सबसे बड़ा देश कौन सा? रूस, ठीक है। तो ये आप फैक्ट याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम पूछा जाता है। उसके उसके अलावा दोस्तों एक क्वेश्चन पूछा था सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो विश्व की सबसे बड़ी झील है कैस्पियन सागर, जो कि रूस में स्थित है। ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि रूस की जो है तो रूस की राजधानी मास्को जो है मास्कोवा नदी के किनारे बसा है, ठीक है, मॉस्कोवा नदी के किनारे बसा है। रूस के जो वर्तमान प्रेसिडेंट हैं वो है व्लादिमीर पुतिन। इसके अलावा बैकाल झील कहाँ स्थित है? रूस में स्थित है। क्वेश्चन क्या बनता है, विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? तो विश्व की सबसे गहरी झील है बैकाल झील, जो कि रूस में स्थित है। जबकि सबसे बड़ी झील कौन सी है? कैस्पियन सागर है, ठीक है। तो ये आप फैक्ट याद रखिएगा। और इसके अलावा दोस्तों विश्व का सबसे बड़ा जो घंटाघर है वो the great the great wall of Moscow है, जो कि रूस में स्थित है, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको याद रखने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। वहीं दोस्तों बात करें जापान की, तो जापान से रिलेटेड भी आपको मैं कई बार बता चुका हूँ। तो जापान का जो प्राचीन नाम था वो था निप्पन। जापान की राजधानी टोक्यो। जापान जो दोस्तों प्राय चार बड़े द्वीपों का देश कहा जाता है। अब ये चार द्वीप कौन कौन से हैं? ये द्वीप हैं होक्काइडो, होन्शु, शिकोकू तथा क्यूशु। और दोस्तों जापान को सूर्योदय का देश भी कहा जाता है, ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। जापान के प्राइम मिनिस्टर कौन है वर्तमान में? वो है शिंजो आबे, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। और एशिया का सर्वाधिक जलयान बनाने वाला देश कौन सा है? वो है जापान, ठीक है। तो ये भी फैक्ट आपको याद रखना है। इसके अलावा दोस्तों आपको एक यहाँ पे सैन्य अभ्यास बता देते हैं। जो सूर्य किरण है दोस्तों वो आयोजित होता है भारत और नेपाल के बीच, अभी रिसेंटली आयोजित हुआ था। कहाँ पे? पिथौरागढ़, भारत में हुआ था, ठीक है। तो ये भी आपको फैक्ट याद रखना है। तो इतिहास के सबसे बड़े सैन्य अभ्यास का आयोजन कौन सा देश करेगा? ये करेगा रूस। और दोस्तों यहाँ पे थोड़ा चाइना के बारे में जान लें। चाइना की राजधानी बीजिंग, वर्तमान जो राष्ट्रपति हुए शी जिनपिंग, ठीक है। इसी तरह मैं हर क्वेश्चन में आपके लिए एक्स्ट्रा फैक्ट शेयर कर दूँ, वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक देखिएगा। और वीडियो यदि पसंद आए तो प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा। दोस्तों आप लोग लाइक का टारगेट पूरा नहीं करते हैं। मोटिवेट करने के लिए, सपोर्ट करने के दोस्तों टारगेट मैं रखता हूं ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले, आप लोग सपोर्ट, आपको वीडियो पसंद आती है। तो आज टारगेट रखते हैं दोस्तों सोलह हज़ार लाइक्स का, आप लोग प्लीज़ लाइक करिएगा तो वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर किया करिए और एक्टिवेटेड रहिए बिल्कुल, और साथ में जुड़े रहिए हमारे साथ, ऐसे ही आपको जो तो डेली नॉलेज मिलता रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। पहले बिम्स्टेक सैन्य अभ्यास में कौन सा देश शामिल नहीं होगा? दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नेपाल, ठीक है। आपको बता दें दोस्तों कि जो तो नेपाल सरकार ने पुष्टि की है कि पुणे महाराष्ट्र में जो होने वाला पहले बिम्स्टेक सैन्य अभ्यास में शामिल नहीं होंगे, ठीक है, नेपाल नहीं शामिल होगा। आपको बता दें कि फील्ड प्रशिक्षण अभ्यास 10 और 16 सितंबर के बीच पुणे के औंध में फॉरेन ट्रेनिंग नोड में जो तो आयोजित किया जाएगा।
और आपको बता दोस्तों बिम्स्टेक एक क्षेत्रीय समूह जिसमें बांग्लादेश, भारत, म्यांमार, श्रीलंका, थाईलैंड, भूटान और नेपाल शामिल है। कौन कौन सी कंट्री? बांग्लादेश, भारत, म्यांमार, श्रीलंका, थाईलैंड और भूटान। अब थोड़ा सा बिम्स्टेक के बारे में आपको बता देते हैं दोस्तों और कुछ फैक्ट जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। बिम्स्टेक का फुल फॉर्म क्या है? इसका फुल फॉर्म दोस्तों Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. क्या है full form? Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Corporation. ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी? स्थापना होती छः जून उन्नीस सौ संतानवे को। तो ये फैक्ट आप याद रखें, एग्जाम में पूछे जाते हैं। बिम्स्टेक का पहला सम्मेलन कब हुआ था? तो पहला सम्मेलन हुआ था दो हज़ार चार में। और इससे आपको तो बता दोस्तों रिसेंटली अभी हाल ही में जो सम्मेलन हुआ है वो हुआ है नेपाल की राजधानी काठमांडू में अगस्त 2018 में। अभी 30 से इकतीस अगस्त को हुआ था। आपको पता होगा क्योंकि नेपाल के भारत के अपने प्राइम मिनिस्टर जो मोदी जी हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए गए थे। तो आपको पता होगा अभी कहाँ पे हुआ है, नेपाल की राजधानी काठमांडू में। तो आपको रिसेंटली वाला याद करना जो भी हाल ही में हुआ है एग्जाम में पूछा जा सकता है। और अभी बता दें कि एक नया आपको इंपॉर्टेंट लेटेस्ट जानकारी, नया अध्यक्षता जो करेगा वो अब करेगा श्रीलंका। ठीक है, श्रीलंका करेगा, तो ये फैक्ट याद रखिएगा। और इससे पहले का जो सम्मेलन हुआ था वो था नेपी नेपीतिया म्यांमार में। ठीक है, 2014 में जो हुआ था। तो पहले बिम्स्टेक सैन्य अभ्यास में कौन सा देश शामिल नहीं होगा? तो नहीं होगा नेपाल शामिल नहीं होगा। और नेपाल के अलावा दोस्तों आपको बता चुका हूँ बिम्स्टेक के बारे में, तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा, साथ ही अपने नोट्स में ज़रूर नोट करिएगा। ठीक है, अक्सर एग्जाम में चीज़ें पूछ ली जाती हैं ताकि आपको याद रहे और रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस अभिनेत्री को मेरिल स्ट्रीप अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी ऐश्वर्या राय को। आपको बता दें कि ऐश्वर्या राय को अभिनय की दुनिया में उत्कृष्ट काम के लिए women in field and television यानी विप्ट इंडिया अवार्ड में पहले मेरिल स्ट्रीप अवार्ड से सम्मानित किया गया है। आपको बता दें कि यह पुरस्कार बॉलीवुड और हॉलीवुड में सर्वश्रेष्ठ वुमेन टैलेंट का सम्मान करने के लिए स्थापित किया गया है। आपको बता दें कि फिल्म निर्माता जोया अख्तर को इसी समारोह में निर्देशन के क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए वायलर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो निर्देशन के क्षेत्र में उत्कृष्टता के लिए वायलर अवार्ड से कैसे सम्मानित किया गया है? फिल्म निर्माता जोया अख्तर को। ठीक है, तो हाल ही में किस अभिनेत्री को मेरिल स्ट्रीप अवार्ड से सम्मानित किया गया? फिल्म अभिनेत्री ऐश्वर्या राय को। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जैक मा 2019 में रिटायरमेंट की घोषणा की है, वह किस कंपनी के को फाउंडर थे? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आपको बता दें दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अलीबाबा के। ठीक है, आपको बता दें कि चाइना की विशालकाय जो ई कॉमर्स कंपनी है, अलीबाबा के को को फाउंडर जो हैं और चीफ जैक मा ने 2019 में अपनी रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है। और आपको बता दें कि जैक मा अपनी कंपनी की बागडोर डेनियल यांग को सौंपेंगे, जो वर्तमान में अलीबाबा के सीईओ हैं, यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, यानी मुख्य कार्यकारी अधिकारी हैं। किसको बागडोर संभालेंगे? डैनियल यांग को। आपको बता दें कि जो डैनियल हैं 10 सितंबर 2019 को कार्यकारी अध्यक्ष के पद पर पदोन्नत किए जाएंगे, जबकि जैक मा अलीबाबा बोर्ड के निदेशक बने रहेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको अलीबाबा के बारे में बता देते दोस्तों।
अलीबाबा चीन की ई कॉमर्स कंपनी आपको बता चुका हूँ, इसके संस्थापक को फाउंडर थे जैक मा। स्थापना कब हुई थी? चार अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे को स्थापना हुई थी। इसका मुख्यालय कहाँ पे है अलीबाबा कंपनी का? हांगजू चाइना में है। कहाँ पे? हांगजू चाइना में। और वर्तमान सीईओ कौन है? डेनियल यांग है। और जो जैक मा है दोस्तों, चीन के धनी व्यक्तियों में से एक है ये, ठीक है। तो ये फैक्ट आपको याद रखने, अक्सर एग्जाम में जो है तो पूछे जा सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे अमेजॉन के बारे में बता देते हैं दोस्तों आपको। अमेजॉन आपको बता दें दोस्तों, एक ऑनलाइन स्टोर कंपनी है, अमेरिका की है। इसकी स्थापना हुई थी पाँच जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में। कब हुई थी अमेजन की स्थापना? पाँच जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को। हेडक्वार्टर है वाशिंगटन यूएसए में। और दोस्तों आपको बता दें कि स्टोर का जो नाम है अमेज़न, ये दुनिया की दूसरी सबसे लंबी नदी के नाम पर जो है तो किया गया है। आपको बता दें कि अमेज़न नदी दक्षिण अमेरिका से होकर बहने वाली आयतन के हिसाब से विश्व की सबसे बड़ी, जबकि लंबाई के हिसाब से दूसरी नदी, ठीक है। आयतन के हिसाब से अमेज़न जो है सबसे बड़ी नदी है विश्व की, जबकि लंबाई के हिसाब से दूसरी बड़ी नदी है, ठीक है। और यहाँ पे आपको बता दें कि दुनिया की सबसे बड़ी नदी नील नदी विक्टोरिया झील से निकलती है, इसका उद्गम स्थल होता है। टोटल लंबाई छः हज़ार छः सौ पचास किलोमीटर और भूमध्य सागर में गिरती है। तो जैक मा 2019 में रिटायरमेंट की घोषणा की हुआ किस कंपनी के फाउंडर थे? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अलीबाबा के थे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एरो इंडिया 2019 का आयोजन किस शहर में होगा? एरो इंडिया 2019 का आयोजन होगा दोस्तों ऑप्शन है बेंगलुरु में। आपको बता दें कि रक्षा मंत्रालय ने घोषणा की है कि 20 से 24 फरवरी 2019 से होने वाले पाँच दिवसीय एरो इंडिया 2019 का आयोजन बेंगलुरु में होगा। आपको बता दें कि इस आयोजन में एरोस्पेस, डिफेंस इंडस्ट्री और पब्लिक एयर शो के लिए प्रमुख व्यापार प्रदर्शनी में शामिल होगी। आपको बता दें कि शो को उन्नीस सौ छियानवे के बाद से भारतीय वायुसेना के एलहंका हवाई अड्डे पर आयोजित एशिया की सबसे बड़ी एरोस्पेस प्रदर्शनी मानी जा रही है, ठीक है। तो एरो इंडिया 2019 का आयोजन किस शहर में होगा? बेंगलुरु में होगा। यहाँ पे बेंगलुरु की बात हो रही है तो बेंगलुरु से रिलेटेड आपको फैक्ट थोड़ा सा बता देते हैं दोस्तों, जो एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। हालांकि मैं कल ही आपको बेंगलुरु कर्नाटक के बारे में बताया था। तो बेंगलुरु कर्नाटक की राजधानी है दोस्तों। आपको बता दें कर्नाटक में नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान है और बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, ये दोनों फैक्ट आपको याद रखना है। नागरहोल नेशनल पार्क और बांदीपुर नेशनल पार्क कर्नाटक में स्थित है। और कर्नाटक जो वर्तमान में चीफ मिनिस्टर है वो एच डी कुमार स्वामी, गवर्नर है वाजूभाई वाला। दोस्तों जो बेंगलुरु है इसको अंतरिक्ष शहर कहा जाता है। इसके अलावा सिलिकॉन वैली ऑफ इंडिया भी बेंगलुरु कहा जाता है, सिलिकॉन सिटी। और मलय का देश कर्नाटक को कहा जाता है। सबसे ऊंचा जो झरना है जोग या गरसोप्पा वो कर्नाटक में ही स्थित है, ठीक है। तो ये सारे फैक्ट आपको दोस्तों याद रखना है। इसके अलावा कर्नाटक से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, यक्षगान किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? तो ये भी कर्नाटक का है, ठीक है। तो एरो इंडिया 2019 का आयोजन किस शहर में होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है बेंगलुरु में होगा, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट बिल्कुल याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यूएस ओपन टेनिस में पुरुष एकल किस खिलाड़ी ने जीता है?
तो यूएस ओपन टेनिस में पुरुष एकल खिताब किसने जीता? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों नोवाक जोकोविच, यानी ऑप्शन ए राइट। आपको बता दें कि यूएस ओपन टेनिस में सर्बिया के जो नोवाक जोकोविच ने पुरुष एकल का फाइनल खिताब जीत लिया है और इन्होंने अर्जेंटीना के जुआन मार्टिन डेल पोत्रो को हराया है। किसको हराया है? अर्जेंटीना के जुआन मार्टिन डेल पोत्रो, ये इनका एक ही नाम है, इतना बड़ा नाम है तो ये कंफ्यूज मत हो। ये जोकोविच का चौदहवां ग्रैंड स्लैम खिताब था और तीसरा यूएस ओपन खिताब था, ठीक है। तो फोर्टीन इनका खिताब था और तीसरा यूएस ओपन खिताब था। इस जीत के साथ उन्होंने जो तो पीट सम्प्रास के फोर्टीन्थ ग्रैंड स्लैम जीतने के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है, ठीक है। तो यूएस ओपन टेनिस में पुरुष एकल किस खिलाड़ी ने जीता है? राइट आंसर है सार्बिया के नोवाक जोकोविच। आप कंट्री भी याद रखिएगा, अक्सर पूछा था नोवाक जोकोविच किस देश के लिए, किस देश के खेलते हैं, तो यह है सार्बिया के, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। अब दोस्तों देख लेते हैं कल का आंसर, लास्ट वीडियो का आंसर देख लेते हैं। सितंबर 2018 में क्रिकेट के दिलीप ट्रॉफी किस टीम ने जीती थी? तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन सी इंडिया ब्लू। लगभग सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिए थे क्योंकि आप लोग रेगुलर वीडियोस देखते हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या, आज का क्वेश्चन क्या, आप लोगों को कमेंट बॉक्स में आंसर लिखना है। और आज का क्वेश्चन है, एक्सिस बैंक के नए सीईओ यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शन आपके सामने दे रखे हैं, आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है दोस्तों। प्लीज़ कमेंट जरूर किया करिए, मैं आपके साथ इतनी मेहनत करता हूँ, आप लोग कमेंट भी नहीं करते। और साथ ही साथ डिटेल में लिखेंगे, एक्सिस बैंक के बारे में लिखेंगे, आपको पूरी डिटेल के साथ लिखना है। एक लाइन में आप फैक्ट जो तो लिख देते हैं, ऐसा नहीं है दोस्तों, ये गलत बात है। कमेंट जरूर करिएगा, ठीक है। साथ ही साथ एल बुक पब्लिशर जो बुक बताया हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी, उसमें देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी बुक है ग्रुप डी एग्जाम रिवीजन के लिए, ठीक है। और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें दोस्तों, वहाँ पे आपको जो तो एक साथ सारी पीडीएफ फाइल मिलेंगी करंट अफेयर्स की। आपसे रेगुलर जो है तो पीडीएफ फाइल मैं वहाँ पे पोस्ट करूँगा, काफ़ी सारे नोट्स भी पोस्ट करता हूँ, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें। साथ ही आप हमारे Instagram पे फॉलो कर सकते हैं और सारी अपडेट्स के लिए फेसबुक पेज भी लाइक कर लीजिए। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको सभी की लिंक मिल जाएगी, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर आपको मिल जाएगी, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। आप लोग अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, माता पिता का अपने नाम रोशन करिए, अच्छे से पढ़ाई लिखाई करिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों, कल की नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।